नमस्कार दोस्तों, आज हम देखने वाले एक नया चैप्टर जिसका नाम है केमिकल thermodynamics, जो एलेवेंथ का चैप्टर है। ये एक फिजिकल chemistry का बड़ा चैप्टर है, मतलब वास्ट भी है बड़ा भी है। तो सबसे पहले मेरी एक एडवाइस है कि फिजिक्स में भी एक thermodynamics करके चैप्टर आता है, तो chemistry का thermodynamics पढ़ते वक्त कम से कम वन मंथ का तो डिफरेंस रखना है ये thermodynamics में और फिजिक्स के थर्मोडायनामिक में, नहीं तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाएगा। फिर हम देखेंगे अभी कि thermodynamics से स्टार्ट करेंगे। ये बेसिक पोर्शन होगा जिसमें हम टर्म्स, टर्म्स देखने वाले हैं मोस्टली, और जितना भी बेसिक पार्ट है इसमें देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि thermodynamics. अगर हमें देखना है thermodynamics, तो थर्मोडायनामिक का एक अगर नाम से मीनिंग जानना है तो थर्मो मतलब हो जाता है, थर्मो मतलब हो जाता है हीट, हीट, और डायनामिक मतलब हो जाता है चेंजेस। मीनिंग पता चलेगा, बाय वर्ड मीनिंग निकालना है ये। अगर थर्मोडायनामिक का मतलब है हीट और चेंजेस, अगर इनकी डेफिनेशन बोला जाए तो thermodynamics एक ब्रांच है science की, the branch of science it deals with, हाँ चलो देखते हैं हम थर्मोडायनामिक। थर्मोडायनामिक का मतलब है, वर्ड मीनिंग है हीट और चेंजेस। अगर हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे तो ये क्या है, ब्रांच ऑफ science है। इसमें हम डील कर सकते हैं कि डील्स विथ या कंसर्न विथ बोलो, concern with, concern with heat and its relation to, to energy and work. अभी एक बात दिमाग में रख देते हैं कि हम अगर कुछ भी पढ़ रहे हैं, कि मतलब chemistry का कुछ भी पार्ट पढ़ रहे हैं, तो चेंजेस कौन से प्रकार के होने वाले हैं? दो प्रकार के चेंजेस हमेशा टू टाइप में होंगे। कौन-कौन से चेंजेस हो सकते हैं? या तो फिजिकल चेंज हो सकता है या तो केमिकल चेंज हो सकता है। ठीक है, या तो फिजिकल चेंज हो सकता है या तो केमिकल चेंज हो रहा है। कौन सा भी चेंज ले लो, या तो फिजिकल चेंज या तो केमिकल चेंज, इसमें कौन सा भी चेंज ले लिया, इसमें क्या होगा, दो प्रकार होंगे, इसमें भी दो टाइप कि पहले क्या होगा, इंटरेक्शन ऑफ बॉडीज होगी। क्या होगा, इंटरेक्शन ऑफ बॉडीज।
अभी ये बॉडीज वो नहीं है जो अपनी बॉडी समझ रहे हो, इंटरेक्शन ऑफ बॉडीज, ठीक है। और दूसरा क्या हो सकता है, एनर्जी चेंज हो सकती है, ठीक है कि नहीं। पहला क्या है, इंटरेक्शन ऑफ बॉडीज, और दूसरा क्या हो सकता है, एनर्जी चेंज। अगर ये interaction of bodies energy change के साथ मिल जाता है तो इससे बोल जाते हैं थर्मोडायनामिक। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ मैं? थर्मोडायनामिक के असली मतलब क्या हो जाता है कि इंटरेक्शन ऑफ बॉडीज़ की वजह से एनर्जी जो चेंज हो जाती है उसे हम थर्मोडायनामिक कहते हैं। तो ये एनर्जी चेंज होती क्या है एक्चुअली, तो देखो हम देखेंगे कि जो इंटरेक्शन ऑफ बॉडीज़ है, इंटरेक्शन ऑफ बॉडीज़ है, इंटरेक्शन ऑफ बॉडीज़, अगर मैं मानूं कि ये एक सेट है और ये एक सेट है, ठीक है। जब ये इंटरेक्शन दोनों ऐसे देखेंगे तो इनमें सबसे पहले क्या होगा, एक्सचेंज होगा। एक्सचेंज या तो मैटर का एक्सचेंज होगा या तो एनर्जी का चेंज होगा, ठीक है। इसमें कुछ ना कुछ तो चेंजेस होंगे, और ये मैटर की चेंजेस की वजह से क्या होगा, एनर्जी चेंज होगी, ठीक है कि नहीं, एनर्जी चेंज होगी। और ऐसे एनर्जी चेंजेस की वजह से क्या हो जाएगा, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशंस होंगे। एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशंस, अगर एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन होगी तो क्या हो सकता है, एनर्जी जो है वो वन फॉर्म, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चली जाएगी, one form to other form में। समझ रहे हो? अगर one form to another form energy जाती है, उसे तो हम सीखने वाले हैं thermodynamics में, ठीक है, कि एनर्जी के लॉज है या एनर्जी का जो भी है वो हम thermodynamics में इससे तो पढ़ेंगे कि अगर इंटरेक्शन होगा ही नहीं तो एनर्जी चेंज होगी ही नहीं, तो थर्मोडायनेमिक किस लिए है। तो thermodynamics में हम मोस्टली पढ़ने क्या वाले हैं, तो जो भी ये इंटरेक्शन होगा, यहाँ पे देखते हैं, जो भी ये इंटरेक्शन होने वाला है बॉडीज, ये क्या होनी चाहिए, मैक्रोस्कोपिक होनी चाहिए। मैक्रोस्कोपिक मतलब क्या, लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। कैसे लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, हम ऐसे छोटी बातें देखेंगे ही नहीं इसमें। लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, जिसमें लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हो गए उसे क्या कहते हैं, माइक्रोस्कोपिक। अभी देखेंगे, देखो हमें देखना है, तो इसमें हम टर्म से देखेंगे कि large number of molecules change हो सकती है। तो हमेशा थर्मोडायनेमिक दिमाग में रहना है कि thermodynamics क्या बताता है कि मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी बताता है। मैक्रोस्कोपिक, मैक्रोस्कोपिक मतलब लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, ठीक है। तो इसमें हम thermodynamics के लॉज है ये क्या बताएंगे, energy changes of microscopic system.
Involving large number of molecules. ठीक है, तो अभी देखेंगे कि thermodynamics में हम क्या-क्या जान सकते हैं, क्या-क्या हम जान सकते हैं thermodynamics में। कि thermodynamics में हम जान सकते हैं कि क्या रिएक्शन होगी कि नहीं, रिएक्शन is feasible और नॉट। ठीक है, ये एक हम जानेंगे। दूसरा, अगर रिएक्शन होगी तो कितने एक्सटेंट तक होनी, what extent, कितने एक्सटेंट तक होगी बता सकते हो। दूसरा, अगर ये रिएक्शन हो भी रही है तो कैसे हम डिटरमाइन करेंगे, how do we determine कि रिएक्शन की कितने से एनर्जी चेंज हो रही है, how we determine the energy changes, समझ रहे हो क्या? ये सारी चीज़ें हम पता करने वाले। तो हमने पहले ही मैंने इससे पहले ही मैंने केमिकल काइनेटिक चैप्टर पढ़ाया जो मेरे यूट्यूब चैनल पे है। तो उससे हमने क्या देखा था कि रिएक्शन का हम रेट जानते हैं। मैं उधर भी बताया था कि thermodynamics क्या बताता है, रिएक्शन होगी कि नहीं होगी, लेकिन काइनेटिक क्या बताता है कि रिएक्शन कितने रेट से दौड़ेगी, कि अगर रिएक्शन जा रही है तो कितने रेट से जाएगी। लेकिन थर्मोडायनेमिक को रेट से कुछ भी लेना देना नहीं है। थर्मोडायनेमिक आया तो खुद बता देगा कि देखो यहाँ से एक ए रिएक्शन है, बी प्रोडक्ट बन रहा है, अगर बनेगा तो कितना बनेगा, अगर 90% प्रोडक्ट दे रहा है या 80% प्रोडक्ट दे रहा है, इतना ही काम है इसका। इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं बताएगा कि हम यहाँ से निकले 2 मीटर पर सेकेंड, ये बिल्कुल भी इधर होगा नहीं कि यहाँ से हम आए 1 मीटर ये चला, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये बस क्या है, ये से हम स्टार्ट किए तो बी बन गया, बी बन गया तो कितना बन गया, समझ रहे हो, अगर बी बन सकता है कि नहीं बन सकता है, ये सारी बातें हम thermodynamics में जान सकते हैं। तो आगे हम देखेंगे thermodynamics के टर्म्स। देखो thermodynamics टर्म्स में हम क्या जानेंगे, थर्मोडायनेमिक टर्म्स, thermodynamics टर्म्स में हम जानेंगे कि ये क्या होता है, सिस्टम होता है। ये क्या होता है, सिस्टम, और दूसरा क्या होता है, सराउंडिंग। देखो पहले सिस्टम ही जानते हैं कि जो भी हम देखने वाले हैं, अगर मैं ये बोलूँ कि ऐसा एक सिस्टम ले लिया मैंने कि ये ले लिया बीकर, ठीक है, बीकर, बीकर में कुछ डाला मैंने, पानी डाला है, ठीक है, ये देखो पानी डाल दिया। तो मेरा जो, मैं जो देख रहा हूँ वो क्या देख रहा हूँ, मैं पानी देख रहा हूँ कि यहाँ तक पानी भरा हुआ है। अगर पानी को मैंने उबाल दिया, हीट यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दी, ठीक है, तो मैं क्या देख रहा हूँ अभी कि ये हीट जो है, ये पानी कितना गर्म हो रहा है। तो मेरा ऑब्जर्वेशन किस पे चल रहा है, पूरा ये पानी पे ऊपर। तो मेरा जो ये पानी है क्या हो गया, ये हो गया सिस्टम।
ठीक है। और ये सिस्टम के अलावा जितनी भी चीज़ें दुनिया में भरी पड़ी है, अगर मैं किसी लैब में बैठा हूँ तो ये बीकर ऐसे कहीं पे रखा होगा और ये सारी रूम होगी, तो ये पूरी रूम क्या हो गई मेरे लिए, ये हो गया यूनिवर्स। ठीक है, या सारी चीज़ें बाकी की बोलेंगे हम, सॉरी यूनिवर्स नहीं बोलेंगे इसको, इसको क्या बोलेंगे हम, सराउंडिंग। ठीक है, सराउंडिंग मतलब बाजू वाली चीज, आजू बाजू वाला परिसर। ठीक है, तो मैं जो ऑब्जर्वेशन में जिस पे फोकस कर रहा हूँ, फोकस वाली बात, उसे बोलेंगे हम सिस्टम। और जितनी भी आजू बाजू की चीज़ें हैं जहाँ तक हम नेकेड आई से देख सकते हैं खुली आंखों से, तो उसे हम कहते हैं सराउंडिंग। अभी हमें सिस्टम और सिस्टम, सिस्टम और सराउंडिंग को कुछ ना कुछ डिफ्रेंशिएट करने वाला पार्ट होगा। डिफ्रेंशिएट दोनों में कुछ ना कुछ डिफर करेगा, तो उसे हम कहेंगे बाउंड्री। ठीक है, इतने टर्म्स याद आई क्या? इतना समझा तो बोलो हाँ, बोलो एक बार। देखो हमने तीन टर्म सीखे अभी कि एक होता है सिस्टम, ठीक है, दूसरा है सराउंडिंग और तीसरा है बाउंड्री। ठीक है, तो देखो ऐसे लिख देते हैं, कोई भी specified portion, any specified portion, portion of universe under investigation, ठीक है, उसे क्या कहेंगे हम, उसे कहेंगे हम सिस्टम। और जितनी भी, जितना भी रेस्ट पार्ट है, रेस्ट पार्ट ऑफ यूनिवर्स, उसे क्या कहेंगे हम, मतलब जो हम फोकस करेंगे वो क्या है, सिस्टम है, और जो भी बची हुई चीज़ें हैं उसे क्या कहेंगे हम, यूनिवर्स कहेंगे। ठीक है, और फिर एक बाउंड्री आती है, बाउंड्री को बोलेंगे या तो रियल भी हो सकती है या तो इमेजिनरी भी हो सकती है। ठीक है, रियल और imaginary surface that separates the system from surrounding, system from its surrounding. ठीक है, इतना हम जान लिया बातें। देखो हम एकदम बेसिक से जा रहे हैं। ये बेसिक के तीन टर्म्स पढ़े हमने, क्या है, सिस्टम, सराउंडिंग और बाउंड्री। सिस्टम में हमने क्या पढ़ा, हम जो चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं वो फोकस क्या है, जो फोकस करने वाली चीज़ क्या है, वो है सिस्टम। जितनी भी बाजू वाली चीज़ें हैं उसे क्या कहेंगे हम, यूनिवर्स। और जो सिस्टम और सराउंडिंग को डिफ्रेंशिएट करने वाला पार्ट है उसे हम कहेंगे बाउंड्री। तो एक बात तो हमें समझ गई कि देखो ये है यूनिवर्स, यूनिवर्स है तो यूनिवर्स बन किस चीज़ से रहा है, एक तो सिस्टम है और सिस्टम में हम सराउंडिंग अगर मिला दिया तो क्या बन जाएगा, यूनिवर्स। इतना दिमाग में हुआ कि नहीं बताओ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि यूनिवर्स का मीनिंग तो पता चाहिए पहले कि क्या है। एक यूनिवर्स है, यूनिवर्स बनता किससे है, सिस्टम प्लस सराउंडिंग से। अभी देखते हैं बाउंड्री के बारे में, जान देते हैं बाउंड्री के बारे में। तो बाउंड्री होती है दो प्रकार की, ठीक है। बाउंड्री में देखते हैं, एक रहती है कंडक्टिंग बाउंड्री, कंडक्टर बाउंड्री, और दूसरी होती है इंसुलेटर बाउंड्री, ठीक है। अभी नाम से ही पता चला हुआ कंडक्टर मतलब क्या होता है, फ्लो ऑफ हीट। मतलब अगर मैं सिस्ट-, सिस्टम से सराउंडिंग में जा रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे हीट ट्रांसफ़र हो सकती है और यहाँ पे रिलीज हो सकती है। और इंसुलेटर में क्या है, यहाँ पे कोई भी हीट ट्रांसफ़र होगी नहीं। समझ रहे हो क्या, ये है सिस्टम और ये है सराउंडिंग। तो देखो हमने जाना बाउंड्री कितनी प्रकार की है, दो प्रकार की है, एक है कंडक्टोमेट्रिक कंडक्टर बाउंड्री और दूसरी है इंसुलेटर बाउंड्री, ठीक है। तो अभी हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि अगर एक कंडक्टोमेट्रिक बाउंड्री है, कंडक्टिमेट्रिक बाउंड्री है तो उसे कहा सकता है डायथर्मिक वाल, डायाथर्मिक वाल अगर बुक की लैंग्वेज में बोला जाए तो। और दूसरा इंसुलेटर वाल को क्या बोलेंगे हम, नॉन कंडक्टर बोलो, इंसुलेटर को नॉन कंडक्टर वाल को बोलेंगे हम एडियाबेटिक वाल, ठीक है। इतना बात दिमाग में होनी चाहिए कि क्या है बाउंड्री। अगर हम बुक की लैंग्वेज में बोलेंगे कि तो एक डायथर्मिक वाल हो सकती है और दूसरी क्या है एडियाबेटिक वाल, मतलब जिसमें हीट ट्रांसफ़र हो सकता है उसे क्या कहेंगे, कंडक्टर वाली, मतलब डायाथर्मिक, जहाँ पे हीट ट्रांसफ़र हो सकता है, और जहाँ पे हीट ट्रांसफ़र बिल्कुल नहीं होगा उसे क्या कहेंगे, एडियाबेटिक वाल, ठीक है। अभी आगे हम जाएंगे फिर से, अभी हमें पढ़ने हैं टाइप ऑफ सिस्टम। तो देखो हेडिंग डाल देते पहले टाइप ऑफ सिस्टम। अभी दो तीन प्रकार के टाइप ऑफ सिस्टम है, अभी तीन में हम डिफ्रेंशिएट करेंगे।
हम्म, देखो ये एक है, ये दूसरा और ये तीसरा। तो सबसे पहले हम जानेंगे तीन प्रकार के। तो एक रहता है ओपन सिस्टम, दूसरा रहता है क्लोज सिस्टम और तीसरा रहता है आइसोलेटेड सिस्टम। ठीक है, देखो open system, close system, isolated system, इससे हम जानेंगे क्या ओपन में क्या हो जाता है। अगर मैंने एक बीकर ले लिया, बीकर में मैं क्या डाल दिया हूँ, चलो ऐसा दिमाग में रखते हैं, ये बैक कर देते हैं। ठीक है, मैंने क्या लिया, एक कप ले लिया। ठीक है, अरे कप बहुत गंदा बन गया यार। देखो कप कप बनाएंगे हम, कैसे रहता है ऐसे पकड़ने का, एकदम नेस्कैफे वाला समझो। ठीक है, चाय प्रेमी बहुत सारे होंगे इधर, इसलिए चाय ले लिया मैंने। ये देखो चाय है इसमें भरी पड़ी, जो भी पीते हो तुम, इसमें चाय है। ठीक है, अभी मैंने इसमें एक कप ले लिया और इसमें क्या है, चाय है। तो देखो अगर मैं इस चाय को, कप को मैंने खुला रख दिया है तो ये क्या होगा, थोड़ी सी हवे में आ जाएगा, थोड़ी वेपर्स उड़ जाएंगे ऊपर, और ये चाय क्या होगी, थोड़ी देर बाद ठंडी हो जाएगी। ठीक है, और थोड़ी सी क्या हो जाएगी, उड़ भी जाएगी, तो थोड़ा सा तो कम होगा लेवल उसका जितना पहले था। मतलब क्या होगा, ओपन सिस्टम में क्या होगा, एक्सचेंज होगा। एक्सचेंज होगा, किस किस का एक्सचेंज होगा, एक तो होगा एक्सचेंज होगी एनर्जी, ठीक है, और दूसरी क्या होगी, एक्सचेंज मैटर। तो जो ये सिस्टम था, मैं जो जहाँ फोकस कर रहा हूँ ये चाय का, ये चाय से सिस्टम से सराउंडिंग में चला गया, समझ रहे हो क्या? तो सिस्टम एक्सचेंज कर रहा है एनर्जी भी और मैटर भी, तो उस को क्या क्या बोलेंगे, ओपन सिस्टम। ठीक है, ओपन सिस्टम। अभी क्लोज सिस्टम क्या है, ये जो चाय है, ये जो चाय है, ठीक है, इस चाय को मैंने क्या कर दिया, ढक दिया। किससे ढक दिया है, एक मेटल वाला सरफेस डाल दिया, मतलब प्लेट रख दिया एक मेटल बॉडी। ठीक है, अभी देखो इसमें क्या हो जाएगा कि अभी जो ये वेपर उड़ रहा है, वे वेपर कहाँ लगेंगे, इस प्लेट के सरफेस पे लगेंगे। ठीक है ना, प्लेट के सरफेस पे लग के क्या हो जाएगा, अंदर ही गिर जाएगा।
ये बाहर जाएगा क्या? कोई भी एक भी वाटर ड्रॉप जो है वेपर वाला, ये कहीं बाहर जा रहा है क्या सराउंडिंग में? बिल्कुल भी नहीं जा रहा। तो जितने भी वाटर ड्रॉप है उधर ही रह रहे हैं। मतलब क्लोज में क्या हो रहा है? नो एक्सचेंज ऑफ मैटर, जितना पहले था उतना ही है, मैटर का नो एक्सचेंज, ठीक है। तो एक्सचेंज हो किस चीज़ का रहा है? एक्सचेंज हो रहा है एनर्जी का। कैसे हो रहा है? पहले जो गर्म था वो बाद में फिर भी ठंडा ही होगा ना। मैटर जो हवा है वेपर वो बाहर नहीं जा रही है, लेकिन जो गर्म थी चाय वो क्या हो जाएगी? ठंडी हो जाएगी। मतलब समझ रहे हो क्या तुम? तो इसमें क्या हो गया? एनर्जी चेंज हो गई। तो क्लोज में क्या है? No exchange of matter but exchange of energy between किसकी? System and surrounding. तो हमने क्या ले लिया मैंने अभी कि भाई चाय तो बाहर जा रही है, ठंडी हो रही है दोनों भी सिस्टम में, लेकिन मुझे जाना है घर से यहाँ आना है क्लासरूम में पढ़ाने के लिए। तो पढ़ाने के लिए मैंने क्या किया, एक लाया थर्मस का फ्लास्क, देखो ऐसे बॉटल एक थर्मस की, ठीक है, उसमें मैंने डाली चाय, ठीक है, और फिर कर दिया ढक्कन बंद, ठीक है ना। ये क्या है? थर्मस है। थर्मस का एक फ्लास्क लाया मैंने, थर्मस का फ्लास्क लाया, उसमें मैंने डाली चाय और ढक्कन कर दिया बंद, और मैं आ गया घर से ऑफिस आ गया। अभी ऑफिस में चाय पीनी थी, तो ऑफिस का जो ये जो थर्मस में मैंने है चाय, ये क्या ठंडी हुई होगी? बिल्कुल भी नहीं, चाय ठंडी भी नहीं हुई होगी। और ये जो क्लोज वेसल है इससे थोड़ी भी चाय कहाँ गई होगी? बाहर बिल्कुल भी नहीं गई होगी। तो आइसोलेटेड सिस्टम मतलब क्या, जिसमें जो मास है, ये जो मास है वो भी फिक्स है, मास मतलब मैटर ही समझो, और जो एनर्जी है वो भी एनर्जी भी फिक्स है, समझ रहे हो क्या? तो जो एनर्जी है वो भी ट्रांसफ़र नहीं हो रही है, ना तो मास ट्रांसफ़र हो रहा है। इस सिस्टम को क्या कहा जाएगा? Isolated system. तीन प्रकार के सिस्टम मैंने एग्जांपल के साथ समझाया है। पहला क्या है? ओपन सिस्टम, जहाँ पे नो, जहाँ पे दोनों एक्सचेंज हो जाता है, मैटर भी और एनर्जी भी। क्लोज में क्या हो जाता है, जो चाय है वो ठंडी हो जाती है, लेकिन मास क्या है, चेंज नहीं होता, जितना पहले था उतना ही है। थर्ड क्या है? Isolated system. आइसोलेटेड सिस्टम में क्या है कि मैंने एक थर्मस फ्लास्क में डाल दिया चाय, तो जैसे पहले गर्म थी वैसे ही बाद में गर्म होगी। और जो भी मैं ऐसे आइडियल कंडीशन मान रहा हूँ, ऐसे बिल्कुल भी नहीं मान रहा कि वो थोड़ा सा कैसी बॉटल तुम्हारी थोड़ी सी टूटी हुई होगी, पता नहीं, वो सब मैं कंडीशंस नहीं ले रहा। जैसे पहले गर्म थी वैसे ही गर्म थी, ठीक है। और फिर क्या है, और थोड़ी अगर ढक्कन बंद है तो जितना भी पहले मास लिया होगा उतना ही मास होगा, ठीक है। तो तीन सिस्टम हो गए। तो आगे पढ़ेंगे हम।
तो कुछ जो भी क्वेश्चंस आएंगे उसे तुम बता देना कि अगर मैंने बोला कि कोई थर्मस फ्लास्क लिया हुआ है और उसमें कुछ मैंने डाला है ठंडा पानी कि कूल वाटर, ठीक है, तो कौन सी सिस्टम होगी बताओ? तो बता सकते हो ना कौन सी सिस्टम होगी? ये आइसोलेटेड सिस्टम होगी। समझ रहे हो क्या? Isolated system. अगर मैंने एक क्लोज वाटर बॉटल लिया है, मैंने एक ले ली close water bottle, close water bottle, तो कौन सी होगी ये? क्लोज सिस्टम होगी, ठीक है कि नहीं? चलो आगे बढ़ते हैं। अभी आगे क्या पढ़ेंगे हम? तीन सिस्टम तो पढ़ लिए, अभी आगे पढ़ने हैं कुछ प्रॉपर्टीज। तो प्रॉपर्टीज का नाम है, एक है इंटेंसिव और दूसरी है एक्सटेंसिव। एक है इंटेंसिव और दूसरा है एक्सटेंसिव, ठीक है। तो देखो कैसे दिमाग में रखना है, इंटेंसिव होता क्या है और एक्सटेंसिव होता क्या है। तो इंटेंसिव वो सिस्टम है जो does not depend on mass, not depend on mass, ठीक है। और एक्सटेंसिव मतलब क्या है, जो मास पे डिपेंड कर देता है, डिपेंडेंट ऑन मास, ठीक है। तो एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आ जाता है कि which of the following properties, कि मतलब चार सी देंगे, प्रेशर, वॉल्यूम, कुछ डेंसिटी, कुछ ना कुछ चार ऑप्शन देगा और पूछेगा कि which of the following is extensive property. तो तुम्हें बस टिक करना है और जाना है आगे, मतलब बहुत सिंपल क्वेश्चन आ जाएगा। तो इसमें क्या है कि एक्सटेंसिव और इंटेंसिव का अगर डिफरेंशिएट करना है ना, तो जो साइंटिस्ट लोगों ने बोला कि एक ऐसा सिस्टम ले लो, एक सिस्टम ले लो और इस सिस्टम में हाफ कर दो, इस सिस्टम को क्या है, हाफ कर दो। अगर तुम्हें वो दो डिवाइड में हो रहा है, दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है, ठीक है, समझा क्या? अगर दो, दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है, डिवाइड इन टू पार्ट, तो उसे क्या कहेंगे हम? एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी कहेंगे। अगर हो रहा है तो एक्सटेंसिव पार्ट, अगर हो रहा है तो, तो एक्सटेंसिव। अगर नहीं हो रहा है तो क्या बोलेंगे? नहीं हो रहा है तो उसे क्या कहेंगे? इंटेंसिव प्रॉपर्टी कहेंगे। समझा क्या? कितना सिंपल था। इस दो को एकदम ऐसे डब्बा बना दो, ठीक है।
दो डब्बे बना दिया, ठीक है। अगर हो रहा है तो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, अगर नहीं हो रहा है तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी। तो आगे बढ़ेंगे, कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज है, कौन से कौन से ऐसे टर्म्स है या कौन से कौन से वेरिएबल है ऐसे कि वो एक्सटेंसिव और इंटेंसिव है। तो मैं बताता हूँ सबसे पहले कि कौन कौन से हैं, ठीक है। तो देखो कि लिख लो है इंटेंसिव वेरिएबल्स, कौन कौन से इंटेंसिव है, टेम्परेचर है, प्रेशर है, कॉन्सेंट्रेशन है, ठीक है, डेंसिटी है, डायपोल मोमेंट है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। बस ये लिखो एक बार अच्छे से, मैं बता दूंगा कि कौन कौन से है कौन से नहीं, ठीक है। फिर है viscosity, surface tension, molar volume, gas constant, specific heat capacity, heat capacity को सीपी लिख देते हैं, ठीक है, वेपर प्रेशर, स्पेसिफिक ग्रेविटी, जितने भी स्पेसिफिक वाले पार्ट है ना इसमें ही आ जाता है। स्पेसिफिक कैपेसिटी रहो, स्पेसिफिक ग्रेविटी रहो, फिर है dielectric constant, most of constant इसमें ही आ जाते हैं, एंड ईएमएफ, ठीक है। अभी एक्सटेंसिव में कौन कौन आएगा, एक्सटेंसिव में कौन कौन आएगा, देखो वॉल्यूम आएगा, एनर्जी, जितनी भी एनर्जी उतनी, heat capacity, enthalpy, entropy, free energy, Length and mass. देखो सबसे पहले कैसे समझाना है मैं समझाता हूँ एकदम अच्छे तरीके से, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। देखो कैसे समझाना है, मैंने पहले ही बोल दिया, एक टर्म बोल दी कि एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी वो है जो डिपेंड करती है मास के ऊपर। तो सबसे पहले मास तो आना ही चाहिए इसमें, ठीक है, जो मास पे डिपेंड कर देती है, मास आ गया। फिर मैंने बोला अगर, अगर ये एक ले लिया मैंने और उसको मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो दो पार्ट में डिवाइड हो गया तो उसे क्या कहेंगे, एक्सटेंसिव। तो समझो कि लेंथ ले ली, इतनी लंबी ऐसे लेंथ ले ली, इसको मैंने कट कर दिया, ठीक है, तो ये दो सिस्टम में डिवाइड होगा कि नहीं, बराबर हो जाएगा, ठीक है। वॉल्यूम का भी सेम ही है, वॉल्यूम भी हो जाएगा, है तो मीटर का ही ना वेरिएबल, तो ये भी हो जाएगा। अभी बचा क्या है, सारी एनर्जी, जितनी भी एनर्जी है, जितनी भी एनर्जी है इसमें ही आ जाएगी। एनर्जी कौन कौन सी होती है, या तो एच है, जी है, enthalpy, Gibbs free energy, Hell, Gibbs Helmholtz energy, entropy, ये सारे सिस्टम क्या आ जाएगी, जितनी भी एनर्जी। अगर ये एनर्जी के सामने, अगर ये एनर्जी के, अगर मैंने बोल दिया ऐसा, देखो हीट कैपेसिटी भी आ रहा है, हीट कैपेसिटी सी पी हो या सी वी हो, ठीक है, तो मैंने इसके ऐसा आगे अगर मैंने बोला स्पेसिफिक है, तो ये क्या हो जाएगा, स्पेसिफिक ग्रेविटी और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, इसको कर दीजिए heat capacity at constant pressure, ठीक है। तो ये जो स्पेसिफिक है ये लगाते ही क्या हो जाएगी, इंटेंसिव। दूसरा एक लिखो कि कौन सी भी प्रॉपर्टी अगर मैंने बोल दिया कि एक्सटेंसिव है और उसके डिवाइड मैंने एक्सटेंसिव कर दिया, तो जो आने वाली प्रॉपर्टी होगी वो क्या होगी, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होगी। अगर इसका मैं एग्जाम्पल ले लूँ, इसका मुझे एग्जाम्पल लेना है तो हो जाएगा मोलैरिटी। देखो मोलैरिटी में क्या रहता है, मोल अपॉन लीटर, तो लीटर किस में रहता है, वॉल्यूम में, बराबर है ना। तो वॉल्यूम अभी मैंने बोला कि वॉल्यूम किसमें है, देखो इधर है फर्स्ट में, वॉल्यूम क्या है, एक्सटेंसिव है, वॉल्यूम किसमें है, एक्सटेंसिव है। और जो ऊपर होगा मोल, ये भी क्या होगा, एक्सटेंसिव ही होगा। तो एक्सटेंसिव डिवाइडेड बाय एक्सटेंसिव क्या हो जाएगा, इंटेंसिव। मतलब जिन्नी, जितनी भी कॉन्सेंट्रेशन की टर्म्स है वो कितने में, किसमें होगी, इन इंटेंसिटी लिखा है यार, इंटेंसिव लिखो, इंटेंसिव, इंटेंसिव, ठीक है, दिमाग में आया? तो देखो जितनी भी एरिया, वॉल्यूम, मोल, ये सर लिखो एरिया, ये सारे क्या हो गए, एक्सटेंसिव। मोल भी क्या है, एक्सटेंसिव, ठीक है, दिमाग में आ गया। अभी यहाँ पे एक लाइन लिखो कि जो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी नॉट एडिटिव, ठीक है, और जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है वो क्या होती है, एडिटिव इन नेचर होती है। रख रहे हो दिमाग में? देखो बहुत इजी है ये सब। और फिर एक दिमाग में रखो, ठीक है, ये हो गया। अभी जितने भी, जितने भी कांस्टेंट हम रख देते हैं कि अगर हम बोल दिया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, ठीक है, फिर हमने बोला के acid constant, K B basic constant, K S P, K P, K C, ये इक्विलिब्रियम वाले आ गए, ये आर गैस कांस्टेंट, और ये जितने भी गैस कांस्टेंट, ये जितने भी कांस्टेंट है, ये सारे क्या होंगे, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होगी। देखो मैं एकदम सिंपल करा के बता रहा हूँ, ज़्यादा वास्ट करने की कोशिश नहीं है मेरी। देखो मैंने क्या बोला, जितनी भी कांस्टेंट है वो क्या है, इंटेंसिव है। जितनी भी एनर्जी है वो क्या है, एक्सटेंसिव है। देखो मैं एकदम सिंपल करके बता रहा हूँ, अगर तुम्हें नॉर्मली याद रखना है ना तो क्या रखना है, सारे कांस्टेंट किस में है, सारे कांस्टेंट ये क्या है, इंटेंसिव, ठीक है। फिर क्या बोला, जितनी भी एनर्जी है वो क्या है, एक्सटेंसिव है। अगर एनर्जी के आगे कोई स्पेसिफिक वर्ड लग जाता है या कोई पर ग्राम वर्ड लग जाता है या कोई मोलार वर्ड लग जाता है तो ये क्या हो जाएगा, तुरंत इंटेंसिव प्रॉपर्टी हो जाएगी, ठीक है। इतना दिमाग में रखना है तुम्हें, इतना दिमाग में रखेगा ना। चलो अभी आगे बढ़ेंगे हम। अभी देखने हैं प्रोसेस।
ठीक है, यहाँ देखेंगे हम प्रोसेस। ठीक है, अभी प्रोसेस में हम देखेंगे कि प्रोसेस एक्चुअली होता क्या है। प्रोसेस एक ऑपरेशन है जो सिस्टम पे किया जाता है। कि प्रोसेस क्या है, एक ऑपरेशन है, ठीक है, कि सिस्टम जो है वो जो चेंज होके वन स्टेट से दूसरे स्टेट में चले जाए, एक स्टेट से अदर स्टेट में चला जाए। ठीक है, लिखना है ऐसे से, process is an operation by which a system undergo change from one system to another. मतलब किसी भी सिस्टम में जो भी कहते हैं उसे प्रोसेस कहते हैं। अभी प्रोसेस का देखो टाइप है, ये टाइप ना अभी ज़िंदगी भर अगर chemistry लेते हो ना, मरते दम तक ये टाइप दिमाग में रखने हैं कि ये सबसे बेसिक है। बेसिक मतलब बेसिक का बापों का बाप है ये टाइप ऑफ प्रोसेस। ठीक है ना, कैसे दिमाग में रखना है बताता हूँ। देखो कितनी प्रकार की रहती है, चार प्रकार की रहती है ये प्रोसेस। रहती तो पाँच ही है, लेकिन मैं बता रहा हूँ चार मेजर। एक, दो, तीन, अरे टेढ़ा सा हो गया, ठीक है। हम्म। अभी देखो सबसे पहले प्रोसेस का नाम दे दिया मैंने, इसको मैंने बोला आइसोथर्मल प्रोसेस। ठीक है, दूसरे का नाम दे दिया मैंने आइसोकोरिक प्रोसेस, तीसरे का नाम दे दिया मैंने अडियाबेटिक प्रोसेस, और चौथे का नाम दे दिया आइसोबारिक प्रोसेस। देखो अभी कैसे कैसे चल रहा है ये सब।
ठीक है, देखो अभी आइसोथर्मल में क्या है, जो भी प्रोसेस है जहाँ पे पूरी मतलब जितना भी तुम्हारा रिएक्शन कर रहे हो उसमें जो है टेम्परेचर जो है, जो चेंज इन टेम्परेचर है वो हमेशा क्या रहेगा, जीरो रहेगा, डेल्टा टी। जो ऐसी प्रोसेस जहाँ पे temperature remains constant throughout the process, ठीक है कि नहीं, दिमाग में आएगा बताओ। जो डेल्टा टी है मतलब जो चेंज आ रहा है वो हम जीरो मान रहे हैं। फिर आइसोकोरिक, आइसोकोरिक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे तुम्हारा जो वॉल्यूम है, चेंज इन वॉल्यूम, वो क्या होगा, जीरो होगा थ्रू आउट द प्रोसेस। ठीक है, अभी थर्ड क्या है, एडियाबेटिक प्रोसेस, जहाँ पे जो हीट है नो एक्सचेंज ऑफ हीट होगा, नो एक्सचेंज ऑफ हीट, इसे कहाँ कहेंगे, एडियाबेटिक प्रोसेस। और थर्ड है आइस, फोर्थ है आइसोबारिक प्रोसेस, जहाँ पे बोलेंगे चेंज इन प्रेशर जो है वो होगा जीरो। ठीक है, तो जो यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट है, ठीक है, यहाँ पे हीट, यहाँ पे वॉल्यूम और यहाँ पे टेम्परेचर। तो ये चीज़ें ना क्वेश्चन में इतना इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है, अगर लिख देगा कि this process is isothermal process where work done is this, work done is this, find this, तो ऐसे दिमाग में तुम्हें देखते ही क्वेश्चन में पढ़ते आना चाहिए कि प्रोसेस कौन सा है। अगर तुम्हें प्रोसेस ही नहीं पता तो आगे का कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा, तो एटलीस्ट प्रोसेस पता होनी चाहिए। ठीक है, देखो एक डब्बा बन गया अच्छा वाला। ठीक है, और जो लास्ट स्टेप है, है जो मैं बताने वाला था, बोला था पाँच है, जो है साइक्लिक प्रोसेस। साइक्लिक प्रोसेस में हो जा क्या जाता है कि देखो स्टार्ट हो जाता है यहाँ से, घूम के आएगा, घूम के आएगा, घूम के आएगा, यहीं होगा। तो मतलब एक ऐसे मस्त एक सर्कल बनाते हैं यार। हम्म।
देखो कि मतलब स्टार्ट एक पॉइंट से हो रहा है इधर से, और जो घूम के आया, घूम के आया, घूम के आया, इधर से ऐसे करके इधर ही आ गया। मतलब जो है, जो एनर्जी जो चेंज हो रही है वो कंप्लीट क्या होगी, जीरो होगी। मतलब जहाँ state of the system does not change. देखो यहाँ पे क्या होगा, जो डेल्टा एनर्जी है वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है, तो चार बातें हमने देख ली। चार बातें, पहली चार बातें तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आइसोथर्मल जहाँ पे टेम्परेचर जीरो है, आइसोकोरिक वॉल्यूम जीरो है, एडियाबैटिक जहाँ पे नो एक्सचेंज ऑफ हीट है, और आइसोबारिक जहाँ पे प्रेशर जीरो है। देखें तो आगे बढ़ते हैं, फिर क्या होगी प्रोसेस, और भी बहुत सारी प्रोसेस है जिसका नाम है रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस। ये इतनी इंपॉर्टेंट है ना, बता नहीं सकता। रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस, ये मैं ना तुम्हें डिफ्रेंशिएट करके बताऊंगा कि तुम्हें एकदम अच्छे से फिट हो जाएगा दिमाग में। देखो कि मैंने क्या किया, एक ले लिया है ऐसे, उसमें मैंने कुछ भर दिया, रुका एक मिनट, चलो हम इधर ही रुकते हैं अभी। ये जो आगे वाला पार्ट है वो अगले लेक्चर में ले लेंगे, रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल। ठीक है, तो थैंक यू, शेयर लाइक और सब्सक्राइब कर देना। Thank you.